इस वीडियो में हम अंग्रेज़ों की प्रशासनिक नीति को देखेंगे। इसके पहले हम अंग्रेज़ों की आर्थिक नीति पिछले वाले वीडियो में बता दिया था, उसका मैं लिंक नीचे डाल दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा। और इस जितना भी जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, अगर उसका आपको pdf चाहिए तो आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वो भी लिंक जो है ना आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए देखिए, जैसे कि मैं क्या बताया कि अंग्रेज़ों की आर्थिक नीति क्या-क्या थी। अब जब हमारे देश में अंग्रेज आया, ब्रिटिश आया, तो उसकी कुछ प्रशासनिक नीति थी, ठीक है ना। देखिए, प्रशासनिक नीति का उसका मेन तीन स्तंभ था, तीन पिलर था। एक तो था नागरिक को सेवा करना था, उसको नागरिक सिविल सर्विस था एक। दूसरा सेना, क्योंकि सेना के बल पे ही पूरे भारत को क्या किया था, जीता था, और पुलिस। तो ये तीन स्तंभ था मेनली किसका, ब्रिटिश का हमारे देश में, ठीक ना। तो ये पहले नागरिक सेवा हम पढ़ते हैं, यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछ चुका है। तो भारत में जो सिविल सेवा, नागरिक सेवा का जो जन्मदाता है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस है। ये कौन है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, इसको नाम आप याद रखिएगा, ठीक ना। उसके बाद जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरू में क्या किया कि जो कंपनी के अंदर जो भ्रष्टाचार था, ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर जो भ्रष्टाचार था, जो निजी व्यापारी होते थे वो यहाँ के लोगों से कुछ गिफ्ट लेते थे, कुछ उपहार भी ले लेते थे, उसको उसने रोकने का क्या किया, काम किया। निजी व्यापार पर बैन लगा दिया, गिफ्ट पर प्रतिबंध लगा दिया, वरिष्ठता के आधार पर उन्होंने प्रमोशन दिया, वेतन में वृद्धि किया, भ्रष्टाचार कम करने का क्या किया, प्रयास किया। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। और ये सब यूरोप में ऐसा ही होता था। तो उसने पूरे हमारे भारतीय नागरिक सेवा या सिविल सेवा का यूरोपीयकरण कर दिया। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो यूरोप के पद्धति के आधार पर हमारे देश में उन्होंने जो है ना नागरिक सेवा का क्या किया, शुरुआत किया। ध्यान रखिएगा। आगे देखिए क्या हुआ, 1800 ईस्वी में अधिकारियों के ट्रेनिंग हेतु कलकत्ता में किसने, लॉर्ड वेलेजली, नाम याद रखिएगा, लॉर्ड वेलेजली जो ना फोर्ट विलियम कॉलेज की क्या किया, स्थापना किया। कई बार क्वेश्चन पूछ चुका है, फोर्ट विलियम कॉलेज किसने बनाया, लॉर्ड विलियम बनाया, क्यों बनाया, अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए। बाद में हालांकि ये कॉलेज बंद कर दिया गया तथा इंग्लैंड में ईस्ट इंडिया कॉलेज की क्या हुई थी, स्थापना हुई थी, ध्यान रखिएगा। चलिए ये हो गया। आगे देखिए क्या हुआ कि आगे जब घटनाक्रम क्या हुआ, देखिए ये जो हम अधिकारी होते थे, सिविल जो सेवा में जो भी जॉब करते थे, उसमें क्या कर दिया कि एक एक्ट लाया, एक भारतीय सिविल सेवा अधिनियम अठारह सौ इकसठ आया। उसमें क्या कहा गया कि अब जो सिविल सेवा हेतु जो इंग्लैंड में परीक्षा होना था, ठीक ना, उम्र पहले तेईस साल था, फिर बाईस साल किया गया, फिर इक्कीस साल किया गया, फिर उन्नीस साल किया गया। इतना आपको उतना जानने की जरूरत नहीं, इसमें सिंपल ये पूछेगा। 1863 में सत्येंद्र नाथ टैगोर प्रथम भारतीय थे जिन्होंने सिविल सेवा में क्या हुए थे, चयन हुए थे। ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक ना।
आगे देखिए, ये जो जो भारतीय जो सिविल सेवा जो एग्जाम होता था ना, तो इसमें क्या हुआ, पहले तो इस, इसका एग्जाम इंग्लैंड में ही होता था, लेकिन 1919 का एक एक्ट में एक्ट जो आया था उसमें ये कहा गया कि नहीं, अब जो एग्जाम जो है ना भारत और इंग्लैंड दोनों में होगा, आप ये ध्यान रखिएगा। और फाइनली जो है ना 1935 में जो एक्ट आया था भारत शासन अधिनियम, उसमें एक संघीय लोक सेवा का आयोग का गठन किया गया था। मैं आपको ये बोल रहा हूँ एक्स्ट्रा, ठीक ना, ध्यान रखिएगा कि पहले जो सिविल सेवा का जो नौकरी के लिए जो एग्जाम होता था पहले सिर्फ इंग्लैंड में होता था, बाद में फिर 1919 के एक्ट में ये प्रावधान किया गया कि नहीं, अब एग्जाम भारत और इंग्लैंड दोनों जगह होगा। और 1935 में एक अलग से संघीय लोक सेवा आयोग का गठन ही कर दिया गया, ये ध्यान रखिएगा, ठीक ना। एक चीज़ यहाँ पे एक मैं बोलना भूल गया, जो लॉर्ड कॉर्नवालिस है इसको ना शक्ति के पृथक्करण के लिए भी जाना जाता है, ये मैं अभी आगे आपको बताऊँगा। वो तो आपने पढ़ा पीछे कि नागरिक सेवा, that means कि यहाँ हमारे देश के जो नागरिक थे उस पर कैसे, अभी जैसे कि डीएम है, ये लोग क्या है, सिविल सेवा के ही लोग हैं, तो ये जन्मदाता इसका कौन था इंडिया में, लॉर्ड कॉर्नवालिस था। अब आइए हमारे देश में अगर देखा जाए पुलिस व्यवस्था का भी शुरुआत जो यही लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था 1791 में, ठीक ना। और यही प्रत्येक थाने में दरोगा लाया था। दरोगा का जो कॉन्सेप्ट आज आप देखते हैं बिहार या पूरे देश में, ये दरोगा का कॉन्सेप्ट किसने लाया था, इसने ही लाया था, ठीक ना, ध्यान रखिएगा। और आगे जाके एक प्रत्येक जिले में एक एसपी की नियुक्ति किया इसने, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की नियुक्ति किसने किया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। और ग्रामीण क्षेत्र में जमींदारों से पुलिस अधि-, संबंधी अधिकार समाप्त कर दिया और वहाँ एक नया चौकीदार क्या किया, नियुक्त किया। ये सब कौन करा, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ही किया। फिर आगे जाके क्या हुआ कि जब लॉर्ड विलियम बेंटिंक आए, एसपी का पद खत्म कर दिया था, जिले के कलेक्टर को यह काम दे दिया गया और साथ ही कमिश्नर को भी ये काम दिया गया। आप उतना ध्यान मत रखिए, बस ये ध्यान रखिएगा दरोगा का पद किसने लाया और एसपी का पद किसने लाया इंडिया में, ये देख लीजिएगा। अगला यहाँ हम पढ़ते हैं कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी तो न्यायिक न्यायपालिका कैसी थी। देखिए यहाँ भी क्वेश्चन पूछता है। देखिए न्यायपालिका आपको पता है कि जब प्लासी का युद्ध हुआ, बक्सर का युद्ध हुआ, उसके बाद जो है ना वॉरेन हेस्टिंग्स ने क्या किया, एक नवीन न्यायिक प्रणाली लाने का शुरुआत किया। और ये जो पूरा का पूरा न्यायिक प्रणाली था ये एक्चुअल में मुगल पर ही आधारित था। किस पर आधारित था, मुगलों पर ही आधारित था, ठीक ना। तो यहाँ ध्यान रखिएगा ये वॉरेन हेस्टिंग्स ने क्या किया इस समय कि प्रत्येक जिले में दीवानी और फौजदारी अदालत की क्या किया, स्थापना किया। दीवानी मतलब जो कि टैक्स के मामले को देखता है और फौजदारी मतलब जो क्राइम के मामले को देखता था, ठीक ना, ध्यान रखिएगा। और यहाँ जो दीवानी मामले में न्याय का कार्य कलेक्टर करता था, हिंदू मुस्लिम के आधार पर निर्णय दिया जाता था। फौजदारी न्यायालय में यहाँ एक मुफ्ती होता था, काजी होता था, यहाँ भी कलेक्टर होता था और यहाँ मुस्लिम कानून लागू होता था। इतना उसने नहीं पूछेगा, उतना ध्यान नहीं देना। एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको बात ध्यान रखना है, 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया था, उसी के तहत जो है ना कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुआ था। ये क्वेश्चन जो है ना कई बार क्या पूछ चुका है, पूछ चुका है, ठीक ना। और ये उस समय वारेन हेस्टिंग्स यहाँ का क्या था, गवर्नर जनरल था, ये ध्यान रखिएगा। आगे जाके देखिए जब कॉर्नवालिस आया उसने उसने भी जो है ना न्यायिक सेवा में बहुत तरह का सुधार किया। देखिए पहला देखिए काम किया, इसने दीवानी न्यायालय अलग किया, वो पहले भी था, और इसको अच्छा प्रदान सुदृढ़ता प्रदान किया, मतलब मजबूती प्रदान किया, और एक फौजदारी न्यायालय भी उन्होंने अलग से क्या किया, बनाने का कोशिश किया। देखिए इसमें क्या क्या किया, अब कलेक्टर की जगह जज की नियुक्ति किया दीवानी न्यायालय में। उसके बाद देखिए और क्या किया, दीवानी न्यायालय के फैसले के खिलाफ अपील हेतु चार प्रांतीय अदालत का क्या किया, स्थापना किया, और आखिरी अपील सदर, आखिरी अपील सदर दीवानी अदालत में की जा सकती थी, ये व्यवस्था किया। और फौजदारी में देखिए जिला फौजदारी न्यायालय की जगह चार भ्रमणकारी न्यायालय की स्थापना किया, कहाँ, कलकत्ता, ढाका, मुर्शिदाबाद और पटना में। क्वेश्चन अगर ये पूछेगा कि सर्किट न्यायालय, इसको बोलते हैं भ्रमणशील, तो सर्किट कोर्ट की स्थापना किसने किया, ये आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया, आप ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसका नाम है कॉर्नवालिस संहिता या कॉर्नवालिस कोड भी बोलते हैं। ये 1793 में इसने लाया था। इसके तहत कर, टैक्स वसूलने का और न्याय करने का व्यवस्था पूरी तरह अलग कर दिया। अब कलेक्टर को कहा कि आप सिर्फ और सिर्फ टैक्स वसूलिए, आपको न्याय देखने की ज़रूरत नहीं है। आगे जब विलियम बेंटिंक आया उसने क्या किया, कॉर्नवालिस द्वारा स्थापित चार जो प्रांतीय अपीलीय और भ्रमणकारी न्यायालय समाप्त कर दिया तथा इनका कार्यकारी अब कलेक्टर और फिर दंडनायक मजिस्ट्रेट को दे दिया गया। इसमें परिवर्तन हो रहा है, ठीक ना। उसके बाद क्या हुआ, इलाहाबाद में सदर दीवानी और फौजदारी न्यायालय की स्थापना, ताकि यहाँ के लोगों को कलकत्ता आना जाना ना पड़े। ये किसने किया था, लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया था। आगे देखिए क्या हुआ है, 1833 में क्या हुआ, भारतीय विधि को नियमबद्ध करने हेतु मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग की स्थापना हुआ। मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रथम विधि आयोग किसकी अध्यक्षता में, लॉर्ड मैकाले की हुआ, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। और इसमें तीन बातें कहा गया, इसी के तहत जो है दीवानी नियम संहिता आया था, भारतीय दंड संहिता आया था और फौजदारी नियम संहिता आया था, आप ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। बाकी इसमें इतना आपको इंपॉर्टेंट नहीं है, खाली ये सब जो मैकाले का बात ध्यान में आप रखिएगा। और फिर देखना देख लीजिए, देखिए आगे एक और क्या हुआ, 1860 में भारतीय न्यायालयों से न्यायाधीशों से अंग्रेजों की सुनवाई का अधिकार छीन लिया गया। फिर अठारह सौ पैंसठ में सदर दीवानी और फौजदारी अदालत की कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में उच्च न्यायालय की स्थापना हुआ अठारह सौ पैंसठ में। और 1935 में भारत सरकार एक्ट के तहत संघीय न्यायालय की क्या हुई, स्थापना हुआ उन्नीस सौ सैंतीस में। ये बात आप जो है ना ध्यान में रखिएगा। एक, एक खाली मैकाले का बा-, बात याद रखिएगा, पहले विधि आयोग कौन थे, मैकाले ही थे, ठीक ना, ये आप ध्यान में रखिएगा। अंग्रेजों की प्रशासनिक नीति के बाद अब हम लोग इसमें सामाजिक नीति देखेंगे और देखेंगे सामाजिक नीति के तहत जो है ना ब्रिटिश ने हमारे देश में क्या क्या चीज़ें किया। तो आइए सबसे पहले देखते हैं, आपको पता है कि 1857 से लेकर 1880 तक अंग्रेज़ों ने भारत के सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक जीवन में हस्तक्षेप वो हस्तक्षेप की नीति अपनाई थी शुरुआती दौर में। लेकिन समय के साथ उसको लगा कि नहीं, भारत में कुछ समाज सुधार होने चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि इस समय हमारे देश में कई तरह की कुरीतियाँ थी, सती प्रथा था, बाल विवाह था, विधवाओं का विवाह नहीं होता था। इन सब के लिए जो है ना अंग्रेज़ों ने कुछ प्रयास किया, वही प्रयास देखिए आपको इसमें क्या करना है, जानना है। देखिए सबसे पहला सुधार देखिए यहाँ क्या हुआ, आप इसको देख सकते हैं। पहला जो आपका सुधार है अंग्रेज़ों की तरफ से, इसमें ये हुआ कि लॉर्ड वेलेजली 1802 ईस्वी में क्या किया, शिशु हत्या पर क्या लगाया था, बैन लगाया था। फिर 1829 में विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा पर क्या लगाया था, बैन लगाया था, ठीक ना। लॉर्ड हार्डिंग ने नरबली प्रथा पर क्या लगाया था, रोक लगाया था। 1856 में लॉर्ड केनिंग ने विधवा पुनर्विवाह जो है ना लाया था, किसके सहयोग से, ईश्वरचंद्र विद्यासागर के सहयोग से, ये आप ध्यान रखिएगा। फिर आगे देखिए इसमें एक नॉर्थ ब्रुक्स थे, वो लाए थे क्या, वो लाए थे आपका कि नॉर्थ ब्रुक्स ने नेटिव मैरिज एक्ट लाया था। इसमें दो बात था, अंतर्जातीय विवाह करने की बात था और इसमें महिलाओं लड़कियों का भी शादी जो है ना, जो है ना इसमें चौदह साल करने का बात था, ठीक ना। और एक 1891 में आया था Lansdowne age of consent consent act लाया था, एक्ट लाया था। इन्होंने 12 वर्ष की उम्र में लड़की का शादी एज कर दिया। इस एक्ट के तहत जो है ना लड़की का जो शादी का उम्र कितना हो गया, 12 साल हो गया, ध्यान रखिएगा। आगे 1930 ईस्वी में लॉर्ड इरविन लाए शारदा एक्ट आया था उसके समय में, और इसमें लड़के का शादी की एज मिनिमम 18 साल हो गया और लड़की का कितना हो गया, मिनिमम 14 साल हो गया। आप ये ध्यान रखें। शारदा एक्ट का क्वेश्चन कई बार पूछा है, शारदा एक्ट किसके काल में आया, लॉर्ड इरविन। इसमें क्या हुआ, लड़के के शादी का मिनिमम एज कितना हो गया, 18 साल हो गया, और लड़की का मिनिमम एज कितना हो गया, 14 साल हो गया। अभी हमारे देश में अभी 18 साल लड़की के शादी का एज है और 21 साल लड़के का है। उसी तरह समझिए उस समय ये था 14 साल लड़की का कर दिया गया, किस एक्ट में, शारदा के एक्ट में। और अभी आपको पता है कि चर्चा है कि अब 21 साल लड़की का शादी का एज हो जाएगा जब संसद कानून पास कर देगी। चलिए नेक्स्ट चलिए। और उन्नीस सौ सैंतीस में लॉर्ड ऑकलैंड ने हिंदू महिलाओं को संपत्ति में क्या दिया था, अधिकार दिया था। ये कुछ कुछ जो है ना सामाजिक सुधार था किनका, अंग्रेजों का, ध्यान रखिएगा, इसमें एक क्वेश्चन आ सकता। अब आइए भारत में शिक्षा का विकास अंग्रेजों ने कैसे कैसे किया, हम लोग उसको क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं। आइए देखिए शिक्षा के विकास में सबसे पहला जो बात यहाँ पे अंग्रेजों ने किया वो उन्नीस सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में किसने, आपका जो है वॉरेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता में मदरसा का स्थापना किया। नाइनटी सेवनटीन नाइन्टी वन में हिंदू कानून और दर्शन का अध्ययन करने हेतु बनारस में संस्कृत कॉलेज का स्थापना हुआ। किसने किया, जोनाथन डंकन ने किया, कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। अठारह सौ ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने फोर्ट विलियम कॉलेज की क्या किया था, स्थापना किया था, ये भी आपको कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। फिर 1813 के चार्टर एक्ट में शिक्षा पर 1 लाख रुपए का क्या कर किया गया, खर्च का प्रावधान किया गया। फिर 1835 में लॉर्ड मेकाले घोषणा पत्र में अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा का प्रावधान किया गया तथा स्कूल और कॉलेज में स्कूल तथा कॉलेज की स्थापना की गई। उसके बाद देखिए इसी लॉर्ड मैकाले ने ही कहा था कि हमको जो है ना भारत के कुछ लोगों को पढ़ाना चाहिए, बाकी जो जो लोग पढ़ेंगे वो आगे के लोगों को क्या करेंगे, पढ़ाएंगे। इसको कहा गया क्या, इसको कहा फिल्ट्रेशन थ्योरी, मतलब कि अधोगामी निस्पंदन का सिद्धांत, मतलब कि पहले एक लोग कोई गांव का पढ़ ले फिर वो और बाकी लोग को पढ़ाए, मतलब कि छन छन के जो शिक्षा क्या होगा नीचे तक जाएगा। ये किसने लाया था, लॉर्ड मैकाले ने ऐसा रणनीति लाया था, लेकिन बाद में 1854 में इसको क्या कर दिया गया था, ख़त्म कर दिया, क्योंकि उतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। आगे देखिए, शिक्षा में सबसे महत्वपूर्ण काम हुआ कौन सा हुआ, वो लॉर्ड छोड़िए चार्ल्स वुड एक्ट आया था, डिस्पैच आया था। ये कब आया आपका, 1854 में, आप इसको देख सकते हैं। इसे भारतीय शिक्षा का क्या कहते हैं, मैग्ना कार्टा कहा जाता है। प्रमुख सिफारिश इसमें क्या था कि गांव गांव में जो है देसी भाषा में पाठशाला खोले जाएं, जिला में आंग्ल देसी स्कूल हाई स्कूल खोले जाएं और राज्य में तीन क्या खोले जाएं, विश्वविद्यालय खोले जाएं। ये बात किसमें कहा गया था आपका, ये बात जो है ना आपका ये जो ना चार्ल्स वुड डिस्पैच में कहा गया था और इसने स्त्री शिक्षा पर क्या दिया था, बल दिया था। अगर क्वेश्चन कभी कथन बना के पूछ देगा इसमें क्या क्या बात कहा गया तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। आगे देखिए अठारह सौ बिरासी तिरासी में क्या हुआ, हंटर कमेटी बना शिक्षा पर, ये प्राथमिक शिक्षा में सुधार की बात किया था। और 1882 में पंजाब और 1887 में इलाहाबाद में क्या हुआ था, इन्हीं के सिवाय विश्वविद्यालय की क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। आप ये भी बात क्या रखिएगा, ध्यान में रखिएगा। आगे चलिए एक और घटनाक्रम यहाँ देख लीजिए कि अब 1902 में सर थॉमस रिले के अध्यक्षता में एक शिक्षा समिति का फिर से गठन हुआ। इसको सिर्फ विश्वविद्यालय की स्थिति का आकलन करने के लिए कहा गया था। इसी के सिफारिश पर भारतीय विश्वविद्यालय एक्ट 1904 आया था, ध्यान रखिएगा। और 1906 में बड़ौदा रियासत ने पूरे क्षेत्र में अनिवार्य रूप से जो है ना इन्होंने क्या किया था, प्राथमिक शिक्षा जो है ना लाया था। ये बात आप जो है ना ध्यान रखिएगा। कौन सा देशी रियासत था, बड़ौदा था, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है। कौन सा रियासत था जिसने जो है ना अनिवार्य प्राइमरी एजुकेशन शुरू किया था, क्या था, बड़ौदा था, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलिए, अगला एक आयोग है सेडलर आयोग। पूछेगा कि सेडलर आयोग का संबंध किससे है, सेडलर आयोग का संबंध आपका जो है ना शिक्षा से, ध्यान रखिएगा। इसने क्या सिफारिश दिया था, स्कूली शिक्षा बारह साल का होनी चाहिए, फिर तीन साल का कॉलेज होना चाहिए, इन्होंने दिया था। और इन्होंने तकनीकी शिक्षा पर भी ध्यान देने की बात की थी, ठीक है। आगे देखिए एक हार्टोग समिति आया था उन्नीस सौ उनतीस में, इन्होंने व्यावसायिक पाठ्यक्रम शुरू करने का जो है ना सिफारिश दिया था। अगला फिर एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन कई बार पूछ सक पूछा है पूछ चुका है कि मूल शिक्षा की वर्धा योजना क्या थी। ये उन्नीस सौ सैंतीस में आया था। अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस में बेसिस एजुकेशन हेतु वर्धा में एक राष्ट्रीय बैठक हुआ था। जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया था। मूल शिक्षा की अवधारणा गांधी जी द्वारा हरिजन पत्रिका में माध्यम से दी गई थी। सिंपल ध्यान रखना, मूल शिक्षा की वर्धा योजना क्या है, ये जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में एक समिति गठन किया गया था। गांधी जी इस मेनली ये सिद्धांत लाए थे कि कैसे हमारे देश में जो है ना पढ़ाई लिखाई हो, कैसे कैसे बच्चे फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़े। इसमें क्या था, वर्धा योजना में कहा गया था। कब, तो उन्नीस सौ सैंतीस में आया था, ये बात आप ध्यान रखिए। अगला है सार्जेंट योजना। कौन सा योजना है, सार्जेंट ये भी उन्नीस सौ चौवालीस में आया। ये तीन से छः वर्ष तो प्री प्राइमरी पढ़ने का बाद क्या आ गया, छः से ग्यारह प्रारंभिक पढ़ने का बाद कहा गया, और ग्यारह से सत्रह साल जो उच्च क्लास में पढ़ने का क्या गया था, इन्होंने बात कहा था, ठीक ना। अगला जब देश आज़ाद हो गया तो एक आया राधा कृष्णन आयोग, एक क्वेश्चन पूछ चुका है, इसी के सिफारिश के आधार पर यूजीसी का क्या हुआ, आपका गठन हुआ है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का जो गठन हुआ है इसी के तहत हुआ था, राधा कृष्ण कमेटी का आधार पर, ठीक ना। और एक आपको पता है कि शिक्षा पर क्या आया था कोठारी आयोग, ये उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ में था कोठारी आयोग, और इसी को कहा गया क्या, इसी ने प्रथम शिक्षा, इसी सिफारिश पर जो है प्रथम शिक्षा नीति आया था। फिर द्वितीय शिक्षा नीति इंडिया में कब आया था, 1986 में आया था। और अभी आपको पता है जो नई एजुकेशन पॉलिसी 2020 में आया है, इसको आप तीसरा कह सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अभी तक हमारे देश में तीन शिक्षा नीति आ चुका है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये हुआ आपका कैसे कैसे हमारे देश में जो ना अंग्रेजों के समय में प्रशासनिक और जो है ना सामाजिक विकास हुआ, आ, इसको आप देख सकते हैं। इससे एक क्वेश्चन बीपीएससी जो है ना पूछ ही सकता है या और भी किसी एग्जाम में आ सकता है। बाकी का अगला वीडियो मैं किसी और टॉपिक पर बनाऊंगा।